लीजिए मैडम जी आपका चाट। और कुछ चाहिए आपका तो बता दीजिएगा। हो गया। हेलो, नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। अल्लाह का शुक्र है, हम सब भी अच्छे हैं और आप सब के लिए भी दुआ करते हैं। अल्लाह ताला आप सबको भी खुश रखे, आमीन सुम्मा आमीन। मैं ऐसे करके दुआ देती हूँ ना या बोलती हूँ तो लोगों को लगता है कि मैं बहुत ज़्यादा ओवर बोलती हूँ, लेकिन मेरी आदत है, मैं हमेशा भी बोलती हूँ, ऐसे भी बोलती हूँ, वैसे भी बोल रही हूँ कि सच में हमेशा सबके लिए दुआ किया कीजिए। हमेशा सिर्फ अपने लिए दुआ तो सबको ही करते हैं, दूसरों के लिए दुआ बहुत कम से लोग करते हैं। इसलिए मैं बोलती हूँ कि हमेशा सब लोगों के लिए दुआ कीजिए, कब किसकी दुआ काम आ जाए कोई नहीं जानता। और दुआ हमेशा करते रहना चाहिए क्योंकि दुआ हमेशा पूरी होती है, कभी तुरंत पूरी होती है, कभी थोड़ी देर से होती है, लेकिन पूरी ज़रूर होती है। तो इसलिए दुआ हमेशा करते रहना चाहिए। कभी इस घमंड में इंसान को नहीं रहना चाहिए कि मुझे तो किसी चीज़ की ज़रूरत ही नहीं है या मुझे तो किसी की दुआ की ज़रूरत नहीं है। दुआ हमेशा काम आती है और दुआ हमेशा लेते रहना चाहिए। दुआ मतलब कि ऐसा है कि कभी ना कभी जाने अनजाने में हमसे कोई ऐसी गलती हो जाती है जिस गलती के लिए हम नहीं जानते हैं कि हमसे कोई ऐसी गलती हुई है, तो दुआ करते रहने से अपने लिए भी दूसरों के लिए भी कब वो दुआ आपकी उस बहुत बड़ी परेशानी को टाल दे आप जान भी नहीं पाएंगे। और ऊपर वाले तो सबके लिए हैं, सबकी दुआ खुदा कबूल करते हैं, बस आपके पास मांगने का तरीका और मांगने का समय होना चाहिए तो सब पूरा हो जाता है। ऐसा तो मेरा सोचना है और मैं हमेशा ऐसा सोचती हूँ। तो आइए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज हम आ गए थे जसपुर क्योंकि फ़लक की तबीयत थोड़ी ठीक नहीं थी। तबीयत क्या, उसको थोड़ा सा पैर में फ्रैक्चर हो गया था, तो एक दो दिन पहले मैं उसको लेके आई थी, तो उस समय उसका एक्सरे वगैरह हो चुका था, तो उसमें निकला था कि उसका हल्का सा फ्रैक्चर हो गया है। तो डॉक्टर ने सजेस्ट किया था कि आप उसके उसका मतलब प्लास्टर लगवा लीजिए ताकि बहुत कम टाइम में फ्रैक्चर मतलब बन जाएगा, मतलब हड्डी जुड़ जाएगा। तो हम लोग उसको लेके आते हैं हॉस्पिटल में और यहाँ पे मैंने पर्ची बनवा लिया था फलक के लिए और अब उसको लेके चलते हैं डॉक्टर के पास जिससे हमको मिलना था, मतलब फलक को दिखाना था। इससे पहले मैं इस डॉक्टर के पास आ गई थी, उस दिन की शायद कोई वीडियो नहीं बनाई थी, मेरे बैक पेन हो रहा था ना, तो मैं यही वाली मैम को दिखाई थी अपना बैक पेन, क्योंकि मेरे भी मतलब रीढ़ की हड्डी में थोड़ी सी प्रॉब्लम चल रही है जिसकी वजह से मैं हमेशा डॉक्टर्स को कंसल्ट करते रहती हूँ। तो ये फ़लक का रिपोर्ट है और फ़लक की पर्ची जो हम लेके जा रहे थे डॉक्टर से कंसल्ट कर लिए थे। फिर उन्होंने कहा कि थोड़ा सा माइनर सा मतलब फ्रैक्चर है, बट आप बच्ची है तो आप उसको प्लास्टर लगवा ही लीजिए ताकि बहुत जल्दी कंप्लीट हो जाएगा, वो जुड़ जाएगा अच्छे से। तो फिर हम उसको लेके जा रहे थे प्लास्टर रूम में और वहाँ पे उसका नंबर लगा दिए। उसके बाद फिर मतलब आज मेरे साथ ऐसा क्या हो रहा था ना, मेरे को समझ में ही नहीं आ रहा था। हॉस्पिटल में बहुत टाइम मतलब रही हूँ, बहुत टाइम दादी को लेके, मम्मी को लेके, खुद एडमिट हो जाती, कभी भाई लोगों को कुछ होता तो मैं कभी-कभी तो ऐसा हो जाता था कि हफ्ते हफ्ते तक मैं हॉस्पिटल में कंटिन्यू रह जाती थी, कभी दादी को लेके, कभी कब मतलब कुछ ना कुछ ऐसा होता था। तो वहाँ की स्मेल मुझे उतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती थी। बट आज हॉस्पिटल में ऐसा लग रहा था ना कि बस अब एक सेकेंड भी रुकना मेरे लिए बहुत मुश्किल हो रहा था।
ये एक सेकंड कैसे कंप्लीट होगा मैं समझ ही नहीं पा रही थी। तो यहाँ माँ को भी दिखाना था तो उस डॉक्टर के पास आए, वो डॉक्टर था नहीं। फिर फलक को लेके आ गए यहाँ पे तो यहाँ पे हमें बोला गया कि कुछ टाइम तक आप वेट कीजिए, उसके बाद हम आपको आवाज़ देंगे तो आप आइएगा। फिर हम बैठ के यहाँ पे वेट कर रहे थे हॉस्पिटल में ही बाहर, और मुझे इतना ज़्यादा अजीब लग रहा था ना मतलब वहाँ का स्मेल नहीं बर्दाश्त हो रहा था कि क्या कैसे। मैं और फलक दोनों बैठ के यहाँ पे वेट कर रहे थे। <laughs> फलक बोल रही थी मेरा वीडियो मत लीजिए, तो मैं उसको बोल रही थी कि मैं तो वीडियो ले रही हूँ। और साफ़ सफाई तो थी, ऐसा नहीं है कि साफ़ सफाई नहीं थी, बट स्मेल कैसा था समझ में ही नहीं आ रहा था, एकदम सर चढ़ सा गया था स्मेल की वजह से। लेकिन हो गया, अब थोड़ा सा और टाइम लगेगा। फिर उसके बाद मैं उसको मेडिसिन लेने आ गई थी फलक के लिए, फलक के लिए यहाँ से मेडिसिन ले लूँगी, फिर हम चले जाएंगे घर। तो मैंने यहाँ से पर्ची वगैरह कटवा लिया था पहले ही। ये यहाँ का मेन डोर है जहाँ पे पर्ची काउंटर है, वहाँ का है ये। यहाँ पे पर्ची कटवाया मैंने, फिर अंदर जाके फलक का जो भी ट्रीटमेंट था वो सब किया कंप्लीट। उसके बाद हम जाएंगे मेडिसिन लेने और उसके बाद देखते हैं जसपुर में और भी हमें बहुत सारे काम हैं, क्योंकि घर पे है लंगर खानी, तो लंगर खानी के लिए बहुत सारे इंतज़ाम करने हैं जो हम आज कर लेंगे जितना हमसे हो सकता है। तो मैं, माँ, फलक और हम ड्राइवर लेके आ गए थे, क्योंकि <laughs> आप लोग को पता होगा जब भी लेडीज़ लोग मार्केट जाती हैं तो घर के जो जेंट्स लोग होते हैं उनका कहना कि अगर आपको शॉपिंग करनी है और मार्केटिंग करनी है तो आप हमारे साथ मत जाइए। इसलिए नहीं कि वो पैसा नहीं लगाना चाहते, इसलिए कि वो अपना समय नहीं लगाना चाहते। उनके पास बहुत अमूल समय होता है जो वो हमें नहीं दे सकते। मुझे क्या सारी लेडीज़ों के साथ ऐसा ही होता होगा, कमेंट बॉक्स में बताइएगा किसके किसके साथ ऐसा होता है कि घर में जो भी है, ज़रूरी नहीं कि हस्बैंड की बात कर रही हूँ मैं, किसी की भी बात कर रही हूँ, देवर हो गए, भाई लोग हो गए, हमारे अम्मी अब्बू हो गए, मतलब जो भी जेंट्स हैं घर में सबकी बात कर रही हूँ। तो मैं यहाँ पे मेडिसिन लेके आ गई थी। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा ना कि कौन सा ऐसा रिलेशन है जो आपके साथ शॉपिंग करने के लिए एग्री रहता है एवरी टाइम, लेकिन जेंट्स रिलेशन बताइएगा। तो यहाँ पे हम गाड़ी में <laughs> बैठते हैं, फलक को पहले ही बैठा दिए थे, फिर हम लोग यहाँ पे गाड़ी में बैठते हैं और चलते हैं, कुछ ख़रीदारी करते हैं। ख़रीदारी करने की बहुत सारी वीडियो तो मैं आपको नहीं दिखा पाऊँगी, लेकिन जितना पॉसिबल होगा उतना दिखा दूँगी। हर जगह कैमरा लेके चालू हो जाओ भी नहीं अच्छा लगता है, बट मुझे <laughs> आप लोग को थोड़ी बहुत अपनी रूटीन दिखानी पड़ती है, जिसको मैं दिखा ही देती हूँ थोड़ा बहुत करके। फिर मैं यहाँ पे बैठ गई थी और जितना हमारा दवाई था, पर्ची था, सबको हम यहाँ पे रख देते हैं अच्छे से, क्योंकि पर्स में इतनी जगह नहीं है तो इसी में रख देते हैं अच्छे से। और फिर आपको मिलवाते हैं फलक से और जानते हैं कि फलक कैसा फील कर रही है अभी। तो यहाँ से निकलते हैं और फिर चलते हैं मार्केट की तरफ। बेटर दिखा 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 पैर। इसे इनाया को और अल्फी को बोलना पूरा जितना उन लोग को पेंटिंग आता है ना, सब पेंटिंग उसी में बनाएंगी ना। इनाया और अल्फी को पेंटिंग करने के लिए जगह मिल गया।
फिर हम लोग गए थे यहाँ पे एक शॉप थी जहाँ पे माँ को विज़िट करना था। मतलब माँ विज़िट करके जा चुकी थी बट वो मुझे कह रही थी कि चलो देख लो, अगर तुम्हारे लायक कुछ हो तो समझ में आए तो ले लेना। फिर हम लोग वहाँ से बहुत सारा ख़रीदारी कर चुके थे। वहाँ का मैं कोई वीडियो शूट नहीं कर पाई क्योंकि मैंने बहुत सारा मतलब बर्तन की दुकान पे भी गई थी, राशन की दुकान पे भी गई थी और ऐसे छोटे मोटे दुकान में फिर मैं यहाँ गई थी प्याज पता करने। आजकल प्याज के भाव मार्केट में ऐसे हैं कि जैसे आप सोना ख़रीदने जा रहे हो। मेरे पास ऐसे सारी सब्ज़ियाँ थीं बट सैलेड के भी आइटम थे, घर पे ही थे पहले से ही। लेकिन प्याज लेना ज़रूरी था और कुछ ऐसे आइटम थे जो हमें एक दिन पहले लेना है, जैसे सलाद का आइटम हो गया और धनिया पत्ती वगैरह हो गया तो एक दिन पहले लेना है, इसलिए मैं उसके लिए नहीं ज़ोर दे रही थी। बट मैं आई थी तो सोची थोड़ा मोल भाव करके प्याज खरीद ही लेते हैं, वरना हम लोग इन लोग को भेजेंगे ना तो लोग जो भाव पाएँगे वही भाव में प्याज लेके चले जाएँगे और छाटेंगे भी नहीं। तो मैंने फिर यहाँ से प्याज लिया, अपने पसंद से छाँटा और फिर प्याज लेके निकल गए घर के लिए। तो यहाँ पे प्याज हम लोग गाड़ी में रख दिए थे और गाड़ी में बहुत सारा सामान है जो पूरी डिग्गी हमारी भर गई। आज हम छोटी वाली गाड़ी ही लेके आए थे, जिसमें डिस्पोजल वगैरह जो भी लेना था। मेरे पास एक कुकर कम पड़ रहा था, मेरा दो कुकर ख़राब हो गया है तो मैं फिर वो दोनों को छोड़ दी। फिर यहाँ से एक कुकर ले लिया मैंने और फिर अब निकलते हैं चाट फुल्की खाने के लिए। मैं जसपुर आऊँ और चाट फुचका ना खाऊँ, ऐसा कभी नहीं हो सकता है। कभी कभार हो भी जाता है, ऐसा नहीं है, बट हाँ मतलब ऑलमोस्ट यही रहता है कि खा ही लेते हैं। कभी ऐसा या तो मूड ना हुआ तो ही नहीं खाते हैं, या तो फिर कुछ और खा लेते हैं तो नहीं खाते हैं, ऐसा है। लेकिन कोशिश रहती है कि दस बार आए हैं तो आठ बार में फुच, फुल्का, फुच, फुल्की चाट ही खाते हैं। फुल्की का आदत है मुझे बोलने का, क्योंकि हमारे मायके में फुल्की बोला जाता है और यहाँ आदत आती हूँ तो फुचका बोलने का हो जाता है। हमारे ससुराल में फुचका बोला जाता है। आपके यहाँ क्या बोला जाता है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपके यहाँ गुपचुप को क्या बोला जाता है। तो यहाँ पे रात में लगती है अच्छी खासी चौपाटी, जहाँ से मैं एक बार पहले भी आप लोग को वीडियो दिखा चुकी हूँ, जहाँ से मैंने फलूदा वगैरह पैक कराया था। बट अभी दोपहर का समय था, दो बज रहे थे, डेढ़ बज रहे थे, तब इतनी ज़्यादा ख़ास चौपाटी वाली रौनक नहीं थी यहाँ पे। तो हम जहाँ पे पुचका चाट खाते हैं वहाँ पे आ गए थे और यहाँ पे लगा था बहुत सारा प्लास्टिक के बर्तन का सेल टाइप का गमला, बाल्टी जो होता है ना, टब वगैरह, बाल्टी वगैरह सब, तो उसको भी मैंने ख़रीदा, दो बाल्टी और एक जाली वाला टब लिया था चिकन मटन धुलने के लिए। और अब हम आ गए चाट की दुकान पे, यही वाले भैया हमें खिलाते हैं चाट। जब भी मैं आती हूँ तो चाट फुचका यहीं से खाती हूँ। तो फलक बोली कि मैं नहीं जा पाऊँगी, आप मेरे लिए गाड़ी में ही ला दीजिए। तो उसके लिए मैं यहाँ गाड़ी में ला दी हूँ, बैठ के आराम से खाएगी गुपचुप। तब तक चलते हैं, उसने ऑर्डर दिया है कि मामी मेरे लिए चाट भी बनवा दीजिए। जब तक मैं गुपचुप खा रही हूँ तब तक मैं उसके लिए चाट बनवा के लाती हूँ। फिर उसको देते हैं खाने के लिए, फिर हम निकल जाते हैं घर। मैं तो खाई, उसका वीडियो मैं नहीं बना पाई, उसको खा के रख।
लीजिए मैडम जी आपका चाट। और कुछ चाहिए आपका तो बता दीजिएगा। हो गया। तो फिर हम निकल गए थे अब घर के लिए। वहाँ जो सेल लगी थी उसमें से भी हमने दो बाल्टी और एक ही जाली वाला टब ले लिया था, क्योंकि हमको इसमें चिकन मटन धुल के रखने में बहुत ईजी हो जाता है मतलब अच्छे से पानी निकल जाता है तो अच्छा लगता है। फिर अब हम निकल गए थे घर के लिए और अभी ना मार्केट दिवाली वाला स्टार्ट होने वाला है तो मार्केट में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हम लेडीज़ से देखने के बाद ऐसा लगता है कि इसको भी ले ले, उसको भी ले ले। तो मार्केट यही सब तो मौका रहता है चीज़ों को ख़रीदने का। एक साथ चीज़ें आप ख़रीदने की कोशिश करोगे तो ना उतना टाइम रहता है हमारे पास, ना उतना पैसे रहते हैं हमारे पास। तो हमें जब जो चीज़ें ज़रूरत की दिखती हैं और मिलती हैं तो हम जैसा सिचुएशन देखते हैं वैसा सामान हम ले लेते हैं। तो बहुत सी ऐसी लेडीज़ ऐसा करती हैं, मैं बस नहीं करती हूँ, बहुत सी करती हैं। मैं तो अपने मायके में भी और ससुराल में भी इस चीज़ के लिए मतलब बदनाम बोल लीजिए, मशहूर बोल लीजिए, जो भी हूँ, लेकिन हूँ कि अगर मुझे कहीं जाने का मौका मिले और मैं वहाँ से अपने घर की चीज़ों, घर की ज़रूरत की चीज़ें ना लाऊँ, ऐसा पॉसिबल नहीं है। मैं अपने घर के ज़रूरत की चीज़ों को ज़रूर वहाँ से लेती हूँ, जो मेरे काम की चीज़ें हैं, मैं एक एक करके, एक एक करके जोड़ती जाती हूँ और चीज़ों को <laughs> कलेक्ट करके फिर रख लेती हूँ। क्योंकि हमारे घर में हमेशा कोई ना कोई ऐसा प्रोग्राम माशाअल्लाह पड़ता ही रहता है कि जब हमें चीज़ों की ज़रूरत पड़ती ही पड़ती है। तो ऐसा है। बाकी आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मैं बहुत कोशिश करती हूँ कि अपनी डेली की जो रूटीन है वो आप लोग के साथ शेयर करूँ, बट ऐसा पॉसिबल नहीं हो पाता मेरे से। बट आप लोग को मेरी कौन सी वीडियो ज़्यादा अच्छी लगती है, मैं अपनी डेली रूटीन शेयर करती हूँ वो ज़्यादा अच्छी लगती है, या रेसिपी वीडियो अच्छी लगती है, या फिर इस तरीके का कोई टूर वीडियो अच्छा लगता है जब मैं कहीं जाती हूँ छोटी मोटी शॉपिंग या छोटी मोटी चीज़ों के लिए, तो वो चीज़ें आपको अच्छी लगती है, इसके लिए आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है तो लाइक शेयर करना नहीं भूलिएगा। घर आने के बाद बच्चों की हरकतें कुछ इस तरह से थी।
सोना। उछल उछल करता हूँ। जल्दी से खींच। जल्दी से खींच। खींच, मैं दुल्हन बनी हूँ। हाँ खींचना, मैं दुल्हन बनी हूँ। मैं दूल्हा बना ए दूल्हा ऐसे। चल दूल्हा।